हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो मैं आज लेकर आई हूँ तिलकुटा की रेसिपी जो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। बच्चे और बड़े सभी इसको बहुत ज़्यादा ही पसंद करेंगे। तो क्या होता है ना, सर्दियों में जब हमारी तिल बच जाती है तो क्या करें, और अभी सर्दियाँ जाने वाली हैं और गर्मियाँ आने वाली है, तो गर्मियों में तो तिल को नहीं खाया जाता है क्योंकि तिल बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है और फिर रखी रखी इसमें कीड़े भी लग जाते हैं और ख़राब हो जाती है। तो इससे क्यों ना एक ऐसी रेसिपी बनाई जाए जिसको बहुत ही चाव से खाया जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर सफ़ेद तिल ली है और आप कोई सी भी तिल यहाँ पर ले सकते हो। और यहाँ पर मैंने गुड़ लिया है। तो सबसे पहले हम गुड़ को एक थैली में डालकर इसको किसी भी खल्लड़ या किसी भी भारी चीज़ से इसको हमें बारीक कर लेना है। तो थैली हमको साफ़ ही लेनी है। इसी थैली में मेरा गुड़ आया था, मतलब ये पैकेट में गुड़ आया था, तो पैकेट बंद था, तो वो थैली ही मैंने यहाँ पर यूज कर ली है। तो एक पैन में मैंने तिल को डाल लिया है और गैस को ऑन कर दिया है। आप चाहो तो यहाँ पर कढ़ाई भी ले सकते हो, उसमें अच्छे से ये भुन भी जाएगी। और हमें चलाते हुए इसको हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। याद रखना है हमको कि तिल को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो ये कड़वी लगेगी और खाने में भी अच्छी नहीं लगेगी। तो इसीलिए हमें इस तिल को उलटते पलटते हुए चलाते रहना है और इसको हल्का ब्राउन होने तक भून लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर हमारी तिल नीचे से हल्की ब्राउन होने लग गई है। तो हमें इसको चलाते रहना है और हमें इसको हल्का ब्राउन होने तक ही भूनना है। तो यहाँ पर हमारी तिल जो है कि ब्राउन होने लग गई है, हमें इसको इतना ही भून लेना है। और इसमें हमें जो बारीक गुड़ हमने रखा था कूट कर, उसको इसमें डाल देना है। गुड़ को डालने के बाद हम इसको मिक्स करना है और इसको इसी तरह हमें चलाना है जब तक कि हमारा गुड़ इसमें अच्छे से पिघल ना जाए। तो मैं इसको चलाते हुए इसमें मिलाऊंगी।
इसी तरह जब तक गुड़ हमारा यहाँ पर मेल्ट ना हो जाए, इसको चलाते रहना है। बहुत ही अच्छी तरह से इसमें गुड़ जब मेल्ट हो जाएगा तो सब सारी तिली जो है इसमें मिल जाएगी। तो बस इसी तरह हमें इसको चलाना है, रोकना नहीं है, नहीं तो गुड़ और तिल दोनों ही नीचे से जल जाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा जो है कि गुड़ मेल्ट होने लग गया है और तिल उससे चिपक गई है। बस ऐसे ही ये हमें कर लेनी है। यहाँ पर देखिए कितने अच्छे से गुड़ इसमें मेल्ट होता जा रहा है और तिल उसमें लगती जा रही है। बस इसी तरह से हमें इसको चलाते हुए ऐसे ही मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिलवा दूँ, आप लाइक करना भूल जाते हो, नीचे लाइक का बटन है तो लाइक ज़रूर कर देना। इस तरह से अगर आप तिलकुटे की जो रेसिपी बनाओगे ना तो ये til ke laddu से भी ज़्यादा आपको टेस्टी लगेगी। इसको एक बार ज़रूर बना के देखिए और फिर खाइए और फिर कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा गुड़ जो है कि अच्छे से मेल्ट हो गया है और इसमें तिल भी अच्छे से चिपक गई है। ऐसे ही हमको इसको चलाते हुए ही रहना है। अभी थोड़ी सी लगभग दो तीन मिनट और इसको चलाना है, जिससे कि ये अच्छी तरह से थोड़ा सा और पक जाए। तो मैंने दो तीन मिनट और पकाने के बाद अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो मैं इसको प्लेट में एक में निकाल रही हूँ। बस इसी तरह से हमको निकालना है, ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। और इसको गरम-गरम ही हमें प्लेट में निकालना है। इसको ठंडा होने का इंतज़ार नहीं करना है, नहीं तो ये इसी में चिपक जाएगी और फिर निकालने में आपको दिक्कत होगी। और गैस को हमें बंद कर देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक प्लेट में इसको निकाल लिया है। और अब हम एक कटोरी लेंगे और एक चम्मच लेंगे। तो मैं इसे चम्मच से ही एक कटोरी में निकाल लूँगी। जितनी आपको खानी हो उतनी आप लेते जाओ इसमें से और खाते जाओ। ये til ke ladduओं से भी ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। बस इसको इसी तरह से खाया जाता है, क्योंकि til ke laddu अगर बना लेते हो तो वो रखे रहते हैं तो फिर वो टूटते भी नहीं हैं, ज़्यादा देर तक उसको रख दो तो इसको बड़ी आसानी से हम खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.